नमस्कार स्टूडेंट, तो आज एक नया टॉपिक लेके आया हूँ मैं आपके लिए, PASCAL'S LAW। तो बेसिकली जिन लोगों ने अभी तक हाइड्रोलिक्स या हाइड्रोलिक मशीन नहीं पढ़ा होगा या जो लोग पढ़ रहे होंगे तो उन लोगों ने ये टॉपिक ज़रूर सुना होगा, PASCAL LAW। बेसिकली जो PASCAL LAW है वो आपका टेंथ और ट्वेल्थ में ही बच्चों को फिजिक्स में पढ़ा दिया जाता है, बट इसका जो मेजरली यूज है वो Mechanical इंजीनियरिंग में हाइड्रोलिक्स सब्जेक्ट में है, ठीक है। और ये सब्जेक्ट आपका हाइड्रोलिक्स जो होता है वो Mechanical और सिविल दोनों स्टूडेंट्स के लिए होता है, तो इसलिए मैं आपको ये दोनों स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूँ कि सिविल और Mechanical दोनों स्टूडेंट इसको कंप्लीट तरीके से पढ़ लें। Okay, so now I am going to start this class. What is PASCAL LAW? PASCAL LAW means that according to PASCAL LAW, the pressure or intensity of pressure at a point in a static fluid will be equal in all direction, will be equal in all directions, like this. Uh, there is a diagram of a slab. ये एक मैंने स्लैब लिया हुआ है, ठीक है, और स्लैब का शेप जो आप देख रहे हैं वो ये ट्रायंगुलर स्लैब है, A B C, A B C slab लिया हुआ है, और इसकी थिकनेस मैंने मान लिया है कि इसकी यूनिट थिकनेस है, ठीक है। यूनिट मतलब वन मीटर, वन सेंटीमीटर या वन एम एम जो भी आप रखना चाहो, यूनिट मान लिया मैंने, ठीक है इसको। ओके, तो अब क्या करेंगे हम लोग, मान लिया कि इसका जो एंगल है यहाँ पर जो बी वाला एंगल है दैट इज थीटा एंगल, और थीटा एंगल यदि है तो इसको हम यदि देखें तो यदि हम बात करें कि आपका ये डी एस डिस्टेंस है और ये आपका डी वाई है और ये आपका डी एक्स है, तो यदि मैं आपको डी वाई निकालना चाहूँगा तो डी एस के टर्म में डी वाई क्या हो जाएगा आपका, it will be D S cos theta. And similarly यदि मैं चाहूँगा कि डी एक्स निकालना तो डी एक्स विल बी कितना हो जाएगा, डी एक्स आपका, D x will be equal to the D S sine theta. Okay, तो ये आप थोड़ा सा याद रखिएगा, क्योंकि हम लोग जब बात करते हैं कि कोई ट्रायंगल आपका है और इस ट्रायंगल में हम लोग बात करते हैं कि आपका ये, आ, ये डी एस है, ठीक है, और ये आपका एंगल थीटा है, ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये कॉस थीटा हो जाएगा ये वाला टर्म, और ये वाला टर्म क्या हो जाएगा, साइन थीटा, साइन थीटा, ठीक है। तो it will be D S sine theta and D S cos theta. Okay, so let us consider the following terms as mean. Uh, Px is the, uh, pressure in x direction, pressure in x direction, that is the Px, okay, and, uh, Py is the pressure in the y direction, and Pz that is the pressure in z direction, okay, और it will be per-, perpendicular to the VC, ये VC के परपेंडिकुलर होगा PZ जो होगा, ठीक है। और इस PZ का जो एंगल होगा आपका वर्टिकल से वो कितना होगा, 90 माइनस थीटा, 90 माइनस थीटा होगा, ठीक है, याद रखिएगा। इसको भी हमें दो पार्ट में डिवाइड करना पड़ेगा, एक्स पार्ट में और वाई पार्ट में, so that, uh, here we have to, uh, consider about this angle also.
सो, मैंने एंगल मान लिया है थीटा है, जो कि किसका है आपका ए बी सी के बीच का एंगल आपका थीटा है, जो बी पॉइंट आपका है वहाँ पर आपका एंगल थीटा है, जो आप लोग यहाँ देख रहे हो इस समय। तो as we know that D X, D Y और डी एस क्या है आपके इस फ्लूइड का जो आपने स्लैब लिया हुआ है इसके डायमेंशंस हो गए, इसके डायमेंशंस हैं। सो, और जो फ्लूइड आपका यूज है, जो फ्लूइड पार्टिकल आपने यूज किया हुआ है that is उसकी डेंसिटी कितनी है, फ्लूइड की डेंसिटी आपकी मैंने मान ली रो डेंसिटी का आपका फ्लूइड यूज किया हुआ है आपने, ठीक है। सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, सबसे पहले हम जो आपका स्लैब लिया हुआ है इस स्लैब पे हम कंसिडरेशन करके इसका निकालते हैं हम लोग कि हमने जो स्लैब लिया हुआ है उस स्लैब पर हमारे फोर्स कितने काम कर रहे हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इन सारे फोर्सेस को, ये पी एक्स प्रेशर है, पी वाई प्रेशर है, पी जेड प्रेशर है, तो इन सारे प्रेशर फोर्स जो प्रेशर को क्या करेंगे हम लोग फोर्स कंसिडर करेंगे कि ए बी पर या बी सी पर या ए सी पर आपका फोर्स कितना कितना लग रहा है, ठीक है। तो प्रेशर से फोर्स निकालने के लिए फॉर्मूला क्या यूज करते हैं, भाई आपको प्रेशर दिया हुआ है तो क्या करेंगे, यदि फोर्स निकालना है, यदि मुझे फोर्स निकालना है तो किसके इक्वल होगा, ये होगा आपका प्रेशर इंटू एरिया के इक्वल, ठीक है, प्रेशर इंटू एरिया के इक्वल होगा आपका फोर्स। तो अब मैं यदि फोर्स निकालूंगा ए बी पर, तो ए बी पर आपका क्या लगा हुआ है, ये पी एक्स लगा हुआ है, तो पी एक्स प्रेशर हो जाएगा आपका, और एरिया हम कौन सा लेंगे, ये ए बी, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया ले लेंगे हम, ठीक है। दूसरे यदि मुझे ए सी पे निकालना होगा तो ए सी पर मतलब इस पर हमारा कौन सा प्रेशर लगा हुआ है, पी वाई लगा हुआ है, और इसका एरिया कौन सा लेंगे हम, ए सी इंटू ये इसका विड्थ, ठीक है। तो ए सी इंटू ये वाला हम इसका एरिया किस, किसका लेंगे, पी वाई के लिए लेंगे, ये वाला किसके लिए लेंगे, पी एक्स के लेंगे। और जो आपका बचा हुआ है बी सी, मतलब ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन जो बचा हुआ है, इस पोर्शन के लिए क्या लेंगे हम, जेड डायरेक्शन वाला एरिया लेंगे, ठीक है। तो क्लियर है ये चीज़ें। सबसे पहले चलते हैं, हम बात करते हैं एफ ए बी की। एफ ए बी मतलब ए बी पर आपका जो फोर्स लग रहा है, ए बी पर जो फोर्स लग रहा है उसकी वैल्यू क्या होगी, it will be P X into area of face A B. जो आपका ए बी एरिया का जो फेस का एरिया है वो उसका आप एरिया लेंगे तो क्या होगा, मैंने मान लिया आपको कि जो इसका लेंथ है that is D Y, but इसका थिकनेस है वो कितना हमने माना है यूनिट, मतलब यूनिट मतलब वन, तो क्या हो जाएगा P X into D Y into one, तो it will be P X into D Y. Similarly F A C निकालेंगे, मतलब ए सी डायरेक्शन में आपका जो फोर्स लग रहा है, ए सी में यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है और it will be P Y into area of face A C, तो P Y into D X क्या होगा, डी एक्स की लंबाई है, चौड़ाई कितनी है इसकी यूनिट है, ठीक है, तो टी एक्स इंटू वन, तो it will be P Y into D X. And again if you are going to find out the value of B C, so it will be P Z into Area of face B C equal to P Z into D S into one equal to, it will be equal to P Z into D S. D S क्या मतलब इसकी लेंथ है, लेंथ एंड विड्थ कितना है इसका, वही वन माना मैंने, ठीक है। तो लेंथ एंड विड्थ इसका एरिया हो गया, और कितना इस पर लगा हुआ है आपका pressure, that is P Z. तो एरिया इंटू इस आपका प्रेशर हो गया, it will be, uh, P Z into D S. So now इसका हम फ्लूइड एलिमेंट का, यदि हम जो एलिमेंट माने हुए हैं ए बी सी, इसका हम वेट निकालें तो वेट क्या होता है, वेट हमारा होता है, याद रखिएगा, वेट का फॉर्मूला याद रखिएगा हमेशा कि हमारा वेट होता है डब्लू बराबर एम जी, एम जी। और यदि हमें डेंसिटी दिया हुआ हो किसी चीज़ का, तो डेंसिटी क्या होता है, डेंसिटी आप जानते हो, डेंसिटी होता है आपका M upon V, M upon V. तो मैं यदि यहाँ से एम निकालूँ तो एम क्या होगा मेरा, एम होगा आपका rho into V, rho into V. तो we can written as W equal to rho G into V, ठीक है। रो क्या होगा, डेंसिटी ऑफ फ्लूइड हो गया, जी आपका ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन हो गया, जी वी आपका क्या हो गया, volume of this element, volume of this element. तो इस एलिमेंट का वॉल्यूम हम निकाल लेंगे। देखिए इसका एरिया क्या हो जाएगा, ए बी सी का एरिया क्या होगा, ट्रायंगल का एरिया क्या होगा, one by two base, base into height into thickness. Thickness कितना है इसका, वन है। तो बेस कितना हो गया इसका, ए बी मान लेते हैं या बी सी मान लेते हैं, तो ये B C into A B into one, ये इसका हो जाएगा एरिया। उसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए वॉल्यूम आपका वेट क्या हुआ, volume into density of fluid into acceleration due to gravity. तो वही रो जी भी हो गया आपका। तो रो जी बी में हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले आपका देखिए इसका एरिया निकालेंगे, तो एरिया क्या होगा आपका, one by two into A B into A C, one by two A B into A C into rho into G, ठीक है। तो ए बी की वैल्यू कितनी है, ए बी आपका कितना है, ये डी वाई है, और ए सी कितना है आपका, डी एक्स है। तो D Y into D X by two into rho into G. Solve किया यहाँ से, सॉल्व करने के बाद जब हम जाएंगे तो इसी एलिमेंट पे हम लोग बात करेंगे, consideration the forces in X direction. तो एक्स डायरेक्शन में जो फोर्स आपके काम कर रहे हैं, चाहे आपका ये पी एक्स हो, ठीक है, F A V, F A V हो, या फिर आपका जो पी जेड है उसको डिवाइड करेंगे, इसको तोड़ेंगे, ब्रेक करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये आपको हो जाएगा पी जेड, पी जेड बोल सकते हैं इसे, P Z sine ninety minus theta हो जाएगा, या फिर P Z directly cos theta कर सकते हैं, पी जेड कॉस थीटा, ठीक है, इंटू एरिया इसका जो भी बनेगा, ठीक है। तो देखिए निकालते हैं इसको, ये कितना हो गया आपका P X into D Y, P X into D Y क्या होगा, P x into D Y तो आपका वो हो गया जो कि हम लोग निकाले थे, ए बी डायरेक्शन में या ए बी स्लैब पर आपका जो फोर्स था वो आपका क्या हो गया P X into D Y minus क्या होगा आपका पी जेड। तो पी जेड कहाँ लगा हुआ था, ये पी जेड लगा हुआ था आपका यहाँ पर इस जगह पर बी सी पर। तो it will be P Z into D S, D S क्या होगा आपका ए लेंथ हो गया into sine ninety minus theta या डायरेक्टली कॉस थीटा हो गया, ठीक है। तो it will be P X into D Y equal to P Z into D S into cos theta, ठीक है। तो यहाँ से आप देखिए कि जो डी वाई की वैल्यू होगी, डी वाई की वैल्यू होगी वो किसके इक्वल होगी, मैं आपको पहले बताया था it will be equal to the D S cos theta, it will be equal to the D S cos theta. तो मैं यदि इस इक्वेशन में डी वाई की value D S cos theta रख दूँ तो क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका, ये देखिए P X, P X equal to P Z हो जाएगा, ठीक है। स्मॉल में लिखा होगा बहुत ज़्यादा इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा वहाँ पे। आ, ये आपका हो जाएगा P X equal to P Z, ठीक है। यहाँ ये स्मॉल दिख रहा ना, बहुत छोटा पार्ट में लिखा हुआ है, तो ये आपका स्मॉल में लिखा हुआ है। मैं आपको इसका पी डी एफ सेंड कर दूंगा, वहाँ से देख लीजिएगा। तो ये मैंने मान लिया क्वेश्चन नंबर वन हो गया, ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया। सिमिलरली मैं बात करूँगा जब एक्स डायरेक्शन की, तो उस, उसके बाद करूँगा बात वाई डायरेक्शन की। तो वाई डायरेक्शन में देखिए हमारा कौन सा फोर्स काम कर रहा है, एक तो मेरा फोर्स काम कर रहा है जो कि ये पी वाई से बना होगा, तो कितना बना होगा, ये काम बना होगा आपका पी वाई इंटू एरिया मतलब A C into one equal to ये पी जेड वाला, तो P Z into D S into, जब मैं इसे इधर ले जाऊँ तो क्या हो जाएगा आपका ये, यहाँ इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा आपका ये, ये हो जाएगा आपका P Z cos ninety minus theta, या डायरेक्ट लिख सकता हूँ मैं पी जेड, ये आपका हो जाएगा साइन थीटा, साइन थीटा। तो अगेन जो हमारा x की वैल्यू है, डी एक्स की वैल्यू है, यहाँ जो मैं ए सी की वैल्यू रखूँगा तो ए सी क्या होगा मेरा, ए सी मेरा क्या होगा, डी एक्स तो होगा, ए सी क्या होगा, ए सी डी, ए सी से ए से लेकर डी से डी का डिस्टेंस वो कितना होगा, डी एक्स तो होगा। तो डी एक्स के बराबर कितना हो सक-, हो सकता है आपका, ये हो सकता है डी एस साइन थीटा के। तो मैं यदि रखता हूँ यहाँ पर कि P Y into D S sine theta equal to P Z into D S sine theta, तो यहाँ से दोनों टर्म कट गए आपके, तो it will be P Z P Y equal to P Y equal to P Z. ये क्वेश्चन नंबर सेकंड मान लिया। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपका था P X equal to P Z और क्वेश्चन नंबर सेकंड में आपका आ गया P Y equal to P Z. तो equation number first and second से हम लोग जाएंगे तो क्या हो जाएगा हमारा फार्मूला, इट विल बी, देखो फर्स्ट इक्वेशन क्या थी मेरी, वो थी आपकी P X equal to P Z, equation number first, और ये तो सेकंड क्या थी, P Y equal to P Z, equation number second. तो इन दोनों इक्वेशन से क्या आ जाएगा मेरा, we can write from these equation P X equal to P Y equal to P Z, hence proved. यही मुझे प्रूव करना था, ठीक है, कि आपके किसी पॉइंट पर जो सारे प्रेशर हैं वो इक्वल रहेंगे, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर सेकंड से थर्ड से आपका क्या आ गया, P X equal to P Y equal to P Z, that's proved. So now we can say uh, the from above equation that pressure at any point in x, y and z direction will be same. So that is the Pascal law. Okay. और PASCALLAW जो होता है जनरली क्या होता है कि आपका हाइड्रोलिक सिस्टम को आ, समझने के लिए, हाइड्रोलिक सिस्टम को एनालाइज करने के लिए यूज़ किया जाता है PASCALL. तो देखिए यहाँ मैं आपको एक हाइड्रोलिक सिस्टम बताता हूँ, that is the system of HYDAULICJACK. तो ये HYDAULICJACK का सिस्टम है। यहाँ आपका लगा हुआ है वो रैम, जिस पर हम लोग कोई भी अपने पार्ट को रख के लिफ्ट करते हैं, उठाते हैं, और यहाँ आपका लगा हुआ है वो पोर्शन जहाँ हम लोग उसमें इनपुट देते हैं अपने फोर्स का, ठीक है। तो यहाँ एक मैन खड़ा हुआ है, एक आदमी खड़ा हुआ है जो कि आपका इनपुट दे रहा है, फोर्स इनपुट कर रहा है, और यहाँ से आपका आउटपुट के तौर पे आपको इसको लिफ्ट मिल रही है, ठीक है। तो एक्चुअली क्या होता है कि हम जितना फोर्स यहाँ लगाते हैं उतना ही फोर्स हमारा यहाँ डेवलप होता है। तो क्या होगा, जो यहाँ आप स्ट्रेस लगाएंगे वही स्ट्रेस आपका यहाँ काम करेगा, या फिर यहाँ जो प्रेशर लगाएंगे वही प्रेशर आपका काम करेगा, मगर एरिया के अकॉर्डिंग जो प्रेशर की वैल्यू है वो चेंज हो जाएगी। तो यहाँ क्या है, हम लोग यही समझ रहे हैं। तो according to PASCAL law, you know that, as you know that pressure at every point in enclosed uh, liquid will be same, and hence there is no matter about the shape of vessel or container in which liquid is placed. So in order to understand the hydraulic system depends upon the PASCAL law. So we can for consider the following things, that is the F P1 equal to P1 मतलब pressure 1, pressure 1 will be equal to the force upon area, F1 upon A1, and similarly we can say that P2 will be equal to F2 upon A2, force upon area, ठीक है। तो यहाँ से हमारा ये क्या आ गया, एक इक्वेशन निकल के आ गया। तो अकॉर्डिंग टू PASCAL हम जानते हैं कि जो P1 आपका होगा, ठीक है, जो आपका स्ट्रेस, सॉरी आपका जो प्रेशर P1 होगा वो इस प्रेशर P2 के इक्वल होगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अकॉर्डिंग टू PASCAL जो आपके स्ट्रे जो आपका आपका प्रेशर होता है वो एक पॉइंट पर स्टैटिक फ्लूइड में इक्वली काम करता है किसी भी डायरेक्शन में, ठीक है। तो P one equal to P two होगा। मैं फॉर्मूले से करूँ तो F one upon F two equal to F one upon A one equal to F two upon A two हो जाएगा। तो यहाँ एफ वन की वैल्यू में निकालूँ तो it will be F one will be equal to the F two into A two A one upon A two. So according to this equation we can understand, यदि ए टू का एरिया हम बढ़ाएंगे, ए टू का एरिया हम बढ़ाएंगे तो हमें एफ वन जो फोर्स है वो एफ वन जो फोर्स है हमारा क्या होगा, वो कम लगाना पड़ेगा। और यदि हम ए टू एरिया घटाएंगे तो क्या होगा, हमारा एफ वन की वैल्यू बढ़ जाएगी, ठीक है। तो यही इसका बेसिक लॉ है और यही इसका बेसिक यूज है। तो हम यहाँ के एफर्ट को रिड्यूस करने के लिए हम लोग ए टू के वैल्यू इंक्रीज करते हैं, so that we can reduce the value of F one. So thank you for watching this video, और I hope कि आप लोगों को शायद वीडियो समझ में आया होगा, और नहीं समझ में आया तो आप लोग इसका एक बार वीडियो दोबारा देख लीजिएगा और वीडियो को रिवाइव कर लीजिएगा तो कुछ समझ में आ जाएगा। Thank you, thank you for watching this.